जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Kerala Story के ऊपर आज सुनवाई हुई। सुनवाई में हेट स्पीच को लेकर बातें हुई, लेकिन इस इस याचिका को खारिज कर दिया गया। इसके अलावा इस मूवी के ऊपर 10 सीन्स के ऊपर कैंची भी चली है, मतलब सेंसर बोर्ड भी इस मूवी को लेकर काफ़ी सख्त है। लेकिन उसके बावजूद भी इस मूवी की रिलीज़ के ऊपर रोक नहीं लगाई गई है, जो कि कई सारे लोग हमारे देश में चाह रहे थे। डायरेक्टर सुदीप्तो सेन की film the Kerala Story release से पहले ही विवादों में है। टीजर लॉन्च होने के बाद से ही फिल्म को लेकर शोर मचा हुआ। एक तरफ तो जहां ये फिल्म 5 मई को सिनेमाघरों में रिलीज होने की तैयारी कर रही है, वहीं कांग्रेस से लेकर वाम दल इस फिल्म पर बैन लगाने की मांग कर रहे हैं। लेकिन इस बीच centre board of film certification ने भी फिल्म पर कैंची चलाई। सीबीएफसी ने एक्ट्रेस अदा शर्मा की इस फिल्म में एक दो नहीं बल्कि पूरे 10 कट लगाए और फिल्म को ए Certificate भी के साथ रिलीज करने की अनुमति दी। प्रोड्यूसर विपुल शाह की इस फिल्म में जो सीन्स हटाए गए हैं उनमें केरल के एक पूर्व मुख्यमंत्री के इंटरव्यू का भी सीन है। बताया जाता है कि ये केरल के पूर्व सीएम वी एस अच्युतानंदन का इंटरव्यू था। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने the Kerala Story की रिलीज पर रोक लगाने से इनकार कर दिया है। सेंसर बोर्ड ने भी इस फिल्म को ए Certificate के साथ पास कर दिया है। The Kerala Story Kerala की दरअसल उन लड़कियों की वास्तविक कहानी पर आधारित है जिन्हें झूठे प्यार और इस्लामी धर्मांतरण के जाल में फंसाकर आईएसआईएस आतंकियों का सेक्स स्लेव बनाकर भेज दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट में फिल्म के खिलाफ एक इंटरलॉक्यूटरी एप्लीकेशन आईए दाखिल की गई थी। हालांकि सर्वोच्च न्यायालय ने मंगलवार 2 मई को इस पर सुनवाई करने में कोई रुचि नहीं दिखाई। जस्टिस के एस जोसेफ और जस्टिस बी वी नागरत्न की पीठ के समक्ष इसका जिक्र किया गया था। हेट स्पीच संबंधी अपराधों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक पेंडिंग रिट पिटीशन दाखिल की गई है। इसी के तहत इस आईए को डाला गया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसके जरिए किसी फिल्म की रिलीज को चुनौती देना ठीक तरीका नहीं। वकील निजाम पाशा ने इस पर तुरंत सुनवाई की मांग करी। उन्होंने इसे हेट स्पीच की सबसे बुरी घटना बताकर पेश किया था। उन्होंने इसे ऑडियो विजुअल हेट प्रोपेगेंडा भी करार दिया। इस पर जजों ने कहा था कि इसे हाईकोर्ट क्यों नहीं ले जाया जा सकता और हर प्रक्रिया सुप्रीम कोर्ट से ही क्यों शुरू होती है। कपिल सिब्बल ने भी इसके ट्रेलर के ट्रांसक्रिप्ट पढ़ने की मांग की। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जब इस फिल्म को सेंसर बोर्ड ने सर्टिफाई कर दिया है, इस पर एक याचिका दायर करके ही सुनवाई की मांग की जा सकती है। हालांकि कपिल सिब्बल ये दलील देते रहे कि फिल्म की रिलीज को अब कम समय बचा है। उन्होंने कहा कि वो मुख्य न्यायाधीश सीजेआई के समक्ष याचिका दायर कर त्वरित सुनवाई की मांग करेंगे। जस्टिस जोसेफ ने कहा कि मुझे इस फिल्म के बारे में पता है, मैंने एक टीवी में डिबेट में देखा था, हम भी टीवी देखते हैं। उक्त फिल्म शुक्रवार 5 मई को रिलीज हो रही है। सुदीप्तो सेन ने इसका निर्देशन किया है, जबकि विपुल अमृतलाल शाह इसके निर्माता हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक the Kerala Story के कई ऐसे सीन्स हटाए गए हैं जो सांप्रदायिक सौहार्द के हिसाब से सही नहीं समझे गए। फिल्म में उन सीन्स पर सेंसर बोर्ड की कैंची चली है जिनमें कथित तौर पर हिंदू देवताओं के बारे में गलत संदर्भ और अनुवाचित डायलॉग्स थे, जबकि कई डायलॉग्स को बदलने के लिए भी कहा गया है। फिल्म में इसके अलावा कथित तौर पर एक डायलॉग है जिसमें कहा गया है कि भारतीय कम्युनिस्ट सबसे बड़े पाखंडी। सेंसर बोर्ड ने इसमें से भारतीय शब्द को हटाने के निर्देश दिए।
कि फिल्म में केरल के एक पूर्व मुख्यमंत्री का टीवी इंटरव्यू दिखाया गया है, जिसमें वो कहते हैं कि अगले दो दशकों में केरल एक मुस्लिम बहुल राज्य बन जाएगा, क्योंकि राज्य में युवाओं को मुस्लिम बनाने के लिए प्रभावित किया जा रहा है। सेंसर बोर्ड ने आदेश दिया कि फिल्म से इस पूरे टीवी इंटरव्यू के सीन्स को हटा दिया जाए। The Kerala story film पर विवाद टीजर रिलीज के बाद से ही शुरू हो गया था। सुदीप्तो सेन की फिल्म का ये टीजर बीते साल नवंबर 2022 में रिलीज हुआ। इस टीजर में शालिनी उन्नीकृष्णन और फातिमा बा नाम की कैरेक्टर कहती है कि बत्तीस हज़ार महिलाओं को केरल में धर्म परिवर्तन करवाकर इस्लामिक स्टेट आतंकवादी संगठन में भर्ती किया गया और वो उनमें से ही एक है। फिल्म को लेकर जहां राजनीतिक गलियारों में हलचल है, तो वहीं सड़कों पर भी प्रदर्शन हो रहे हैं। केरल सरकार और विपक्षी नेताओं ने राज्य में फिल्म पर बैन लगाए जाने की मांग करी है। सीपीएम और कांग्रेस का आरोप है कि यह फिल्म राज्य की छवि को खराब करने की कोशिश है। बत्तीस हज़ार लड़कियों के धर्म परिवर्तन और आतंकी संगठन में शामिल करने के जो आंकड़े हैं वे भी गलत हैं। केरल में मुस्लिम यूथ लीग ने तो बाकायदा घोषणा करी है कि जो भी ये साबित कर देगा कि केरल में बत्तीस हज़ार महिलाएं, मलयाली महिलाएं को आईएसआईएस में भर्ती कराया गया, उसे वो एक करोड़ रुपए का इनाम देंगे। दूसरी ओर फिल्म के प्रोड्यूसर विपुल अमृतलाल शाह ने ई टाइम से बातचीत के दौरान the Kerala story से जुड़े विवाद पर सफाई दी। उन्होंने कहा कि हमारी फिल्म राज्य की एक ऐसी समस्या पर आधारित है जिस पर बात करी जानी चाहिए। हमने इसके लिए research करी है और उसके आधार पर ही हम फिल्म में चार ऐसी लड़कियों की कहानी दिखा रहे हैं और यहाँ पर हमने कोई प्रोपेगेंडा नहीं किया है। हम ये सब कुछ जो कह रहे हैं, जो बोल रहे हैं, ये हमें उन लड़कियों और युवाओं के बारे में सोचना चाहिए उन सब चीज़ों को कहने के पहले जिन्होंने ये सब कुछ झेला है। फिल्म डायरेक्टर सुदीप्तो सेन से भी फिल्म को प्रोपेगेंडा बताए जाने का विरोध किया गया। वे कहते हैं कि ये आरोप बहुत ही गलत है। अगर हम आपके मन की बात नहीं कह रहे हैं तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि हम कोई झूठ फैला रहे हैं या फिर प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं। हालांकि ये मूवी अब पाँच तारीख को रिलीज़ होने के लिए तैयार है। काफ़ी सारे कट्स इसमें लग चुके हैं। देखना होगा इस मूवी को थिएटर्स में अब रिस्पॉन्स कैसा मिलता है। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।